हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल EXAM TRACKER में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए उत्तर प्रदेश स्पेशल के टॉप 1000 क्वेश्चन का सीरीज लेकर आया हूं। आज से इस सीरीज का शुभारंभ किया जा रहा है। दोस्तों, मैं आपको इतना विश्वास दिला दूं कि यह पहला सीरीज है। अगर आपने पूरा सीरीज 1000 क्वेश्चन का सीरीज मैं लेकर आऊँगा, अगर पूरा क्वेश्चन आपने देख लिया तो मैं आपको इतना जरूर कह सकता हूँ कि उत्तर प्रदेश से संबंधित कोई भी क्वेश्चन बन जाए किसी भी एग्जाम में, इससे बाहर से नहीं पूछा जाएगा। इसलिए दोस्तों, इस वीडियो को इत्मीनान से अच्छे से आप लोग देख लीजिए। खासकर अगर आप लोग यूपी लेखपाल, यूपीएसआई और वीडियो का तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होने वाला है। साथ में दोस्तों, अगर आपने अभी तक पेट का एग्जाम दिया है, अगर आपको अभी डाउट है कि लेखपाल का के लिए जो मेरिट कहाँ तक जाएगी, तो उसके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रहा हूँ। पेट का मेरिट का देख लीजिए, बहुत ज़्यादा मेरिट नहीं जाने वाली है, जितना बहुत ज़्यादा चढ़ बढ़कर बहुत जगह बताया जा रहा है उतना मेरिट नहीं जाएगी। क्योंकि देखिए, अगर आप इसी समय तैयारी अगर नहीं करेंगे तो रिजल्ट आने के बाद आपको समय नहीं दिया जाएगा कि इतना आप सभी चीज़ों को कवर सक-, कर सके। इसलिए अपना तैयारी चालू करिए, उस वीडियो को देख लीजिए, आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट किया जाए। क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है, कहा जा रहा है क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का दूसरा सबसे छोटा जिला कौन सा है। देखिए यहाँ पर दूसरा पूछा गया है, अक्सर एग्जामों में देखते होंगे आप लोग दूसरा तीसरा ही पूछा जा रहा है, अब पहला नहीं पूछता क्योंकि जानता है एग्जामिनर कि सभी बच्चे पहला पहला और लास्ट तो पढ़ ही लेते हैं, इसलिए दूसरा तीसरा चौथा ऐसे पूछ दिया जाएगा। ठीक है, तो दूसरा सबसे छोटा जिला कौन सा है, तो इसमें देखिए ऑप्शन नंबर सी सही है, भदोही। भदोही जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का दूसरा सबसे छोटा जिला है। ठीक है, पहले नंबर पर कौन है, पहले नंबर पर हापुड़ है, दूसरे नंबर पर भदोही है, तीसरे पर शामली है, चौथे पर गाजियाबाद है। इस तरह से क्रम से हैं, तो चार पांच कम से कम याद होना चाहिए आपको। ठीक है, इसमें लखीमपुर खीरी दिया है, तो लखीमपुर खीरी सबसे बड़ा जिला है क्षेत्रफल की दृष्टि से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, कहा जा रहा है क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का तीसरा सबसे बड़ा जिला कौन सा है। तो उत्तर प्रदेश का जो तीसरा सबसे बड़ा जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से है वह है हरदोई, अतः इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। तो पहला सबसे बड़ा जिला कौन सा है, ये है आपका पहले नंबर पर लखीमपुर खीरी, दूसरे पर है सोनभद्र और तीसरे पर है हरदोई। ठीक है, तीसरे पर हरदोई है और चौथे पर है सीतापुर और पांचवें नंबर पर प्रयागराज है। ठीक है, पांचवें नंबर पर प्रयागराज है, इसको याद कर लीजिए, अतः इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि उत्तर प्रदेश भारत के अन्य कितने राज्यों के साथ बॉर्डर साझा करता है। उत्तर प्रदेश जो राज्य है भारत के अन्य कितने राज्यों के साथ बॉर्डर साझा करता है, तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है, आठ राज्यों के साथ। कितने राज्यों के साथ, आठ राज्य, आठ राज्य प्लस एक यूनियन टेरिटरी, याद रखिएगा एक केंद्र शासित प्रदेश, लेकिन इसमें केवल राज्य पूछा है इसलिए अतः इसका ऑप्शन नंबर बी मारेंगे। अगर केंद्र शासित प्रदेश भी पूछता तब नौ मारते, क्योंकि एक दिल्ली, दिल्ली को टच करता है, बाकी आठ राज्यों को टच करता है। ठीक है, मैं एक क्रम से आपको बता दे रहा हूँ किस तरह से कितने कितने राज्य हमारे उत्तर प्रदेश से टच करते हैं। पहला इधर चलिए पूरब के तरफ, पहला बिहार है। ठीक है, पहला बिहार है, दूसरा है आपका झारखंड, तीसरा है छत्तीसगढ़, चौथा है एमपी, ठीक, और पांचवा है आपका हरियाणा, और पांचवा हरियाणा है, छठवां है राजस्थान, सतवां है आपका हिमाचल प्रदेश और आठवां है उत्तराखंड। याद रख लीजिए, आठवां है उत्तराखंड और एक है दिल्ली, ठीक है, नौवां है और एक केंद्र शासित प्रदेश है। अतः इसका ऑप्शन नंबर बी सही है दोस्तों, आठ राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर आपका जो फोर है, कहा जा रहा है उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला जो चार राज्यों के साथ बॉर्डर साझा करता है। बताइए उत्तर प्रदेश का वह कौन सा जिला है जो चार राज्यों के साथ बॉर्डर साझा करता है। बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों आपके एग्जाम की दृष्टि से। ये अक्सर एग्जामों में, चाहे आप यूपीएसआई का तैयारी कर रहे हों, चाहे यूपी ट्रिपल एस सी जेई का तैयारी कर रहे हों, या फिर आप तैयारी कर रहे हों उत्तर प्रदेश का कोई भी एग्जाम देना चाह रहे हैं, लेखपाल का तैयारी कर रहे हैं, उसमें ये सब बहुत ही क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसलिए इसको छोड़कर मत जाइएगा। तो देखिए इसका है आपका ऑप्शन नंबर डी है सोनभद्र। सोनभद्र उत्तर प्रदेश का एक ऐसा जिला है जो चार राज्यों के साथ बॉर्डर साझा करता है। याद रख लीजिए आप वो राज्य कौन कौन से है, पहला है बिहार, दूसरा है छत्तीसगढ़ और तीसरा है झारखंड और चौथा है एमपी। याद रखिएगा बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, एमपी, बिहार, झारखंड और छत्तीसगढ़, एमपी, ये चार राज्य हैं जिनको सोनभद्र बॉर्डर शेयर करता है। ठीक है दोस्तों, अकेला जिला, याद रख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर आपका फाइव है, कहा जा रहा है सोनभद्र का मुख्यालय कहाँ स्थित है। सोनभद्र का मुख्यालय कहाँ स्थित है, ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है, रावर्ट्सगंज। याद रख लीजिए रावर्ट्सगंज सोनभद्र का मुख्यालय है, आप लोग कंफ्यूज ना रहिएगा, सोनभद्र मत मारिएगा, ठीक है, इसका रावर्ट्सगंज मुख्यालय है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव है दोस्तों, आपको वीडियो के लेवल से ही पता चल गया होगा कि हम कैसा क्वेश्चन लेकर आए हैं, आपके एग्जाम के लिए रामबाण ये साबित होने वाला है। इसलिए दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इस चैनल पर इसी तरह के इंटरेस्टिंग और वीडियो लेकर आते रहेंगे। तो चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कहा जा रहा है उत्तर प्रदेश में कुल कितने मंडल हैं। उत्तर प्रदेश में कुल कितने मंडल हैं, तो ये तो बहुत सरल क्वेश्चन है, यहाँ पर अट्ठारह मंडल है। ठीक है, उत्तर प्रदेश में कुल कितने मंडल है, अट्ठारह मंडल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर आपका सेवन है, कहा जा रहा है छः नवंबर सन 2000 में, ठीक है, उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से अलग होकर एक नया राज्य बना। याद रखिए छः नवंबर सन 2000, डेट भी दे दिया गया है। जो उत्तराखंड है उत्तर प्रदेश से अलग होकर एक नया राज्य बना, इससे उत्तर प्रदेश से कितने जिलों को काटकर निकाला गया, यानी इसको बनाने के लिए उत्तर प्रदेश के कितने जिलों को काटकर निकाला गया था बताइए। इसका ऑप्शन नंबर ए सही है, तेरह जिलों को। याद रखिएगा उत्तर प्रदेश के तेरह जिलों को काट करके उत्तराखंड राज्य का निर्माण किया गया था। कब बना था, छः नवंबर सन 2000। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर आपका एट है, कहा जा रहा है उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है। तो उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस 24 जनवरी सन 1950, 24 जनवरी 1950 को उत्तर प्रदेश का गठन हुआ था, इसीलिए 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस मनाया जाता है। ठीक है दोस्तों, अतः इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर नाइन है, कहा जा रहा है उत्तर प्रदेश का राजकीय खेल क्या है। उत्तर प्रदेश का राजकीय खेल क्या है, तो इसका उत्तर प्रदेश का राजकीय खेल है हॉकी। ठीक है, हॉकी भारत का भी राजकीय राष्ट्रीय खेल है और उत्तर प्रदेश का राजकीय खेल भी क्या है, हॉकी। अतः इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर टेन है, कहा जा रहा है उत्तर प्रदेश का राजकीय चिन्ह एक वृत्त में दो मछली, राजकीय चिन्ह जो है एक वृत्त में दो मछली और एक तीर धनुष जो बना होता है यह राजकीय चिन्ह है। और इसकी स्वीकृति कब मिली थी यह पूछा जा रहा है कि इसकी स्वीकृति हमें राजकीय चिन्ह के लिए कब मिला था, यह बताना है आपको। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है, 1938 में, 1938 में ही इसकी स्वीकृति मिली थी। ठीक है दोस्तों, अतः इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, कहा जा रहा है उत्तर प्रदेश का राजकीय भाषा क्या है। ठीक है, राजकीय भाषा बता दीजिए। तो राजकीय भाषा यहाँ के दो हैं, हिंदी और उर्दू। याद रख लीजिए, हिंदी और उर्दू दो राजकीय भाषा है, अतः इसका ऑप्शन नंबर डी सही है, बी व सी दोनों। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेल्व है, कहा जा रहा है उत्तर प्रदेश में विधानमंडल हैं। देखिए उत्तर प्रदेश में विधानमंडल पूछा जा रहा है आपसे, तो यहाँ पर जो विधानमंडल है द्विसदनात्मक है। याद रख लीजिए उत्तर प्रदेश का जो विधानमंडल है द्विसदनात्मक है। पहले को बोलते हैं, ठीक है, जो सदन होते हैं, जैसे कि केंद्र सरकार में हमारे भारत का जो सदनात्मक वो भी द्विसदनात्मक है। जानते हैं आपको कि भारत राज्यों का संघ है, ठीक है, यानी कि एक संघ राज्य क्षेत्र है। तो कहने का तात्पर्य है जिस तरह से वो केंद्र में होता है आपका लोकसभा, लोकसभा और राज्यसभा होता है, ठीक उसी प्रकार उत्तर प्रदेश में भी जो द्विसदनात्मक जो विधानमंडल है उसको दो भागों में बांटा गया है। कौन कौन सा है? एक को बोलते हैं विधान परिषद, विधान परिषद, ठीक है, और एक है विधानसभा, ठीक है, विधान सभा। याद रखिएगा विधानसभा और विधान परिषद ये दो सदन है और दो द्विसदनात्मक हमारे उत्तर प्रदेश का विधानमंडल है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर आपका जो थर्टीन है, कहा जा रहा है वर्तमान में उत्तर प्रदेश में कुल विधानसभा सदस्यों की संख्या है। देखिए मैं अभी बताया हूँ विधानसभा और विधान परिषद दो सदन है आपके, ठीक है, जिसको उच्च सदन निम्न सदन बोलते हैं। तो जिसको आप लोग विधायक बोलते हैं, जो विधायक का चुनाव होता है, आप लोग विधायक को चुनते हैं, वह विधानसभा सदस्य कहलाते हैं। ठीक है, तो पूछा जा रहा है वर्तमान में कुल कितने सीटें हैं विधानसभा के, तो इसमें है चार सौ चार, याद रख लीजिए चार सौ चार सीट हैं, जिसमें से तीन सौ तीन निर्वाचित होता है, जो तीन सौ तीन है, सॉरी चार सौ चार, चार सौ तीन, ठीक है, याद रख लीजिए चार सौ तीन जो है ये है निर्वाचित, क्या है निर्वाचित, और एक सीट जो होता है एक है मनोनीत, याद रख लीजिए मनोनीत, मनोनीत, ठीक है, ये राज्यपाल नियुक्त करता है। जिस तरह से केंद्र, केंद्र में लोकसभा में दो सीटों को मनोनीत किया जाता है राष्ट्रपति द्वारा, उसी प्रकार राज्यपाल भी एक आदमी को, एंग्लो इंडियन को मनोनीत करता है हमारे विधानसभा में। ठीक है दोस्तों, अतः इसका ऑप्शन नंबर बी सही है, चार सौ चार, याद रख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए।
क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टीन है, कहा जा रहा है उत्तर प्रदेश में कुल विधान परिषद सदस्यों की संख्या। विधानसभा बोला गया, अब विधान परिषद है, तो विधान परिषद में कुल सदस्यों की संख्या होती है सौ उत्तर प्रदेश के, ठीक है। अतः इसका ऑप्शन नंबर सी सही है दोस्तों। इसमें कुछ और ऑप्शन दिया गया है, इसको भी देख लीजिए, ठीक है। अस्सी दिया है, ये लोकसभा सीटों की संख्या है। अगर पूछा जाए कि हमारे संविधान में लोकसभा जो सीट होते हैं उत्तर प्रदेश के कितने सदस्य हैं, तो ये अस्सी हैं, और राज्यसभा में कितने सदस्य हैं उत्तर प्रदेश से, तो इकतीस है। अतः इसका ऑप्शन नंबर, इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर आपका सी है सौ, ठीक है। विधान परिषद में सदस्यों की संख्या सौ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर आपका फिफ्टीन है, कहा जा रहा है उत्तर प्रदेश में वर्तमान में कुल लोकसभा सीटों की संख्या। देखिए वही क्वेश्चन रिपीट हो गया जो मैं अभी बताया हूँ, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश में लोकसभा कितने सीट हैं, कुल अस्सी सीट है दोस्तों, अतः इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। और राज्यसभा में कितने सीट हैं, इकतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, अक्सर पूछा जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहा जा रहा है वर्तमान में उत्तर प्रदेश में कुल राज्यसभा सीटों की संख्या, देखिए राज्यसभा सीट कितने हैं, इकतीस, याद रहेगा। अस्सी कितने क्या होते हैं, लोकसभा सीट, विधान परिषद सीट सौ हैं, ठीक है, और यह इकतीस क्या है आपका, विधान परिषद, विधान सॉरी राज्यसभा सीट है, ठीक है, इकतीस राज्यसभा सीट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर आपका सेवनटीन है, कहा जा रहा है उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े मंडल निम्न में से हैं, यानी उत्तर प्रदेश का जो सबसे बड़ा मंडल है वो कौन-कौन से हैं, तो देखिए एक कानपुर, लखनऊ, मेरठ, तीनों याद रखिएगा, इन तीनों में छः छः जिले हैं, कितने, छः छः जिले शामिल हैं। अतः इसका ऑप्शन नंबर डी सही है, सभी सबसे बड़े मंडल यही तीनों हैं, कानपुर, लखनऊ, मेरठ, ठीक है दोस्तों, अतः इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर आपका एट्टीन है, कहा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में ग्राम पंचायतों में, उत्तर प्रदेश के जो ग्राम पंचायत होते हैं उसमें महिलाओं के लिए कुल आरक्षित सीटों की संख्या बताइए। तो महिलाओं के लिए जो आरक्षित सीट है वो है तैंतीस परसेंट, ठीक है, अतः इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, कहा जा रहा है उत्तर प्रदेश का न्यायिक अनुसंधान प्रशिक्षण केंद्र कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश का न्यायिक अनुसंधान प्रशिक्षण केंद्र कहाँ स्थित है? तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है, लखनऊ में है, ठीक है। न्यायिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र लखनऊ में स्थित है, अतः इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी है, कहा जा रहा है उत्तर प्रदेश के उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो उत्तर प्रदेश का उच्च न्यायालय कहाँ है? प्रयागराज में आपका स्थित है, ठीक है, अतः इसका ऑप्शन नंबर ए सही है, इसका ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है, प्रयागराज। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, कहा जा रहा है इलाहाबाद उच्च न्यायालय का स्थापना कब हुआ था? इलाहाबाद उच्च न्यायालय का स्थापना कब हुआ था? तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है, सत्रह मार्च अट्ठारह सौ छाछठ। याद रखिए सत्रह मार्च अट्ठारह सौ छाछठ को इलाहाबाद उच्च न्यायालय का स्थापना हुआ था, ठीक है। इसमें छब्बीस जनवरी दिया गया है, छब्बीस जनवरी को हम जानते हैं गणतंत्र दिवस मनाते हैं और भारत का गणतंत्र दिवस, और पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारा देश आज़ाद हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी टू है, कहा जा रहा है प्रयागराज उच्च न्यायालय में, ठीक है, कुल स्वीकृत न्यायाधीशों की संख्या, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही टिपिकल क्वेश्चन है, समस्या होती है। ठीक है दोस्तों, तो इसमें कहा जा रहा है प्रयागराज जो उच्च न्यायालय है इसमें कुल स्वीकृत जजों की यानी कि न्यायाधीशों की संख्या कितनी है, तो कुल जजों की संख्या जो स्वीकृत है वो है 160। याद रखिएगा 160 न्यायाधीश इसमें हो सकते हैं उच्च न्यायालय में। ठीक है, जिसमें से अभी 60 सीट खाली है, यानी वर्तमान में कितने हैं, तो वर्तमान हैं आपके 100। ठीक है, वर्तमान में 100 न्यायाधीशों की नियुक्ति हो चुकी है, लेकिन 60 सीट अभी भी खाली है, जिसमें से 60 जो हैं, 60 जो हैं आपके अस्थायी हैं और 40 जो हैं अस्थायी न्यायाधीश हैं। याद रखिए, यानी वर्तमान में पूछा जाएगा तो 100 का लगाइएगा, अगर टोटल स्वीकृत पूछा जाए तो आप 160 मारेंगे। ठीक है, अतः इसका ऑप्शन नंबर डी सही है, 160। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 23 है, कहा जा रहा है उत्तर प्रदेश में केंद्रीय कारागार की संख्या कितनी है। केंद्रीय सेंट्रल का कारागार पूछा जा रहा है। ठीक है, तो ये है आपका 5, अतः सब ऑप्शन नंबर आपका सी सही है, 5 कारागार है केंद्रीय कारागार, याद रख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 24 है, कहा जा रहा है उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री कौन थे। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है, तो यह है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, गोविंद बल्लभ पंत। गोविंद बल्लभ पंत जो थे उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री बने थे। ठीक है, इसमें देखिए कुछ और लोगों का नाम दिया गया है, इसमें दिया है सुचेता कृपलानी। सुचेता कृपलानी पहली महिला हैं जो उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री बनी थी और यह भारत की भी पहली महिला मुख्यमंत्री है। याद रख लीजिए, पूछा जाए भारत की पहली मुख्यमंत्री कौन थी, तो सुचेता कृपलानी थी। कहाँ बनी थी, उत्तर प्रदेश राज्य में बनी थी। ठीक है, यह उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री हैं। और इसमें देखिए चौधरी नारायण सिंह है, तो यह पहले उत्तर प्रदेश के पहले उप मुख्यमंत्री है। याद रखिएगा, पहले उप मुख्यमंत्री पूछा जाए तो कौन बताएंगे, चौधरी नारायण सिंह। ठीक है, और इसमें सरोजिनी नायडू का नाम दिया है, तो जानते हैं यह भारत की पहली राज्यपाल थी और उत्तर प्रदेश की ही बनी थी। ठीक है, यह उत्तर प्रदेश की पहली राज्यपाल हैं। अतः इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ये सही है, गोविंद बल्लभ पंत उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 25 है दोस्तों। 25 कहा जा रहा है उत्तर प्रदेश के सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री कौन है, तो बताइए इसका ऑप्शन नंबर आपका ई सही है। देखिए डी खाली दिया है, यहाँ ई है। अखिलेश यादव जो है उत्तर प्रदेश के सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री बने थे। ठीक है, अतः इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। दोस्तों इस सीरीज का आज यही समापन होता है, फिर हम नेक्स्ट डे में फिर एक अगले सीरीज के साथ लाएंगे और इसी तरह से हम इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण क्वेश्चन खोज खोज कर उत्तर प्रदेश के आपको लाते रहेंगे और 1000 क्वेश्चन पूरा करेंगे। मैं आपसे इतना वादा कर सकता हूं कि अगर आपने यह 1000 का सीरीज देख लिया तो उत्तर प्रदेश का कोई भी एग्जाम आपके बाहर नहीं जाएगा दोस्तों। इसलिए यह पूरा सीरीज सीरियसली देखें। और मैं इस वीडियो में आपके लिए दो क्वेश्चन भी रखा हूं, अगर आपने यह वीडियो अच्छे से देखा है, अच्छे से सुना है, तो आप उन क्वेश्चन का जवाब देंगे और कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा उस क्वेश्चन का जवाब। ठीक है दोस्तों, आपके लिए पहला क्वेश्चन है, ठीक है, पहला क्वेश्चन है आपका, कहा जा रहा है क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का दूसरा सबसे बड़ा जिला कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा दूसरा सबसे बड़ा जिला कौन सा है? इसमें ऑप्शन है लखीमपुर खीरी, सोनभद्र, हरदोई, प्रयागराज। आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि इसका कौन सा ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन है आपके लिए है, उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश का प्रथम महिला मुख्यमंत्री निम्न में से कौन है? बताइए। मायावती, सरोजिनी नायडू, सुचेता कृपलानी, किरण बेदी। इन चारों में से आपको कमेंट बॉक्स में दोनों क्वेश्चन का उत्तर लिखिएगा। मुझे विश्वास है दोस्तों, अगर आपने यह वीडियो अच्छे से देखा होगा तो इन क्वेश्चन का जवाब आप अच्छे से दे पाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक करें और अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर करें। दोस्तों अगर हमसे आप जुड़ना चाहते हैं, इसी तरह के इंटरेस्टिंग और महत्वपूर्ण वीडियो पाना चाहते हैं तो EXAM TRACKER चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि हम इस चैनल पर इसी तरह के इंटरेस्टिंग और महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आते रहते हैं। दोस्तों मैं इस समय यूपीएसआई और यूपी लेखपाल का स्पेशल बैच चला रहा हूं और अगर आप इसी तरह के महत्वपूर्ण वीडियो पढ़ना चाहते हैं और आप सिलेक्शन चाहते हैं तो हमारे EXAM TRACKER चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इस चैनल पर रेगुलर इसी तरह के इंटरेस्टिंग और महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो दोस्तों मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।